गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज का हमारा डिस्कशन, आज का हमारा सेंट्रीफ्यूगल पंप का ये चौथा लेक्चर है। आज जो टॉपिक्स हम डिस्कस करने वाले हैं वो बेसिकली हमारे हैं effect of discharge valve throttling on power consumption. अगर हम किसी भी सेंट्रीफ्यूगल पंप का discharge वाल्व थ्रॉटल कर देते हैं तो उसमें लगने वाली पावर पे क्या इंपैक्ट आएगा। अगला नेक्स्ट टॉपिक होगा हमारा effect of closing the discharge valve. अगर हम पूरा का पूरा discharge वाल्व क्लोज कर देते हैं और हमारा पंप रनिंग रहता है तो उसका हमारे पंप के ऊपर क्या इफेक्ट आएगा। नेक्स्ट टॉपिक, सेंट्रीफ्यूगल पंप को अगर हम सीरीज में लगाते हैं और पैरेलल में लगाते हैं तो उसका क्या इफेक्ट होता है। और उसका अगला टॉपिक रहेगा हमारा कि हमेशा हमने देखा है कि हमारी जो सक्शन लाइन है उसका जो साइज रहता है वो discharge लाइन से ज़्यादा रहता है, तो इसके पीछे का बेसिकली रीज़न क्या है। तो फ्रेंड्स, इससे पहले कि मैं आज का ये लेक्चर स्टार्ट करूं, मैं आप सबसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको मेरा लेक्चर वैल्यूएबल लगता है और आपको सीखने में हेल्प मिलती है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए और जितना हो सकता है उतना इसे लाइक्स दीजिए और जो भी आपकी क्वेरीज रहती हैं वो नीचे कमेंट के थ्रू आप मेरे से पूछ सकते हैं। सो, सबसे पहले हम बात करते हैं, अगर हम किसी भी सेंट्रीफ्यूगल पंप का discharge वाल्व हम थ्रॉटल कर देते हैं तो क्या होता है। एक्चुअली जो भी एक पंप होता है, जैसे कि ये पॉइंट नंबर वन में बताया गया है, हर एक पंप बेसिकली डिजाइन रहता है एक स्पेसिफिक फ्लो रेट के लिए और एक स्पेसिफिक head के लिए, जिस, जिस पे एक हमें फिक्स एफिशिएंसी मिलती है। अगर हम बात करें तो हम वेंडर को अपनी पूरी की पूरी डाटा शीट देते हैं कि हमें इस फ्लो रेट का, इस head का पंप चाहिए और वो उसके हिसाब से हमें पंप ला के देता है। कोई भी, अ, वेंडर ये मान के हमें पंप ला के देता है कि हम उसके discharge वाल्व को थ्रॉटल किए बिना ही चलाएंगे, because जैसे ही हम किसी भी discharge वाल्व, किसी भी पंप का discharge वाल्व थ्रॉटल करते हैं तो उसकी जो एफिशिएंसी होती है उसकी एफिशिएंसी एकदम से ड्रॉप कर जाती है। Because जैसे ही आप discharge वाल्व थ्रॉटल करते हो तो जो उसका इंपेलर है, उसके इंपेलर पे लगने वाला जो बैक प्रेशर है वो बैक प्रेशर आपका एकदम से बढ़ जाता है। जब आपका इंपेलर पे लगने वाला बैक प्रेशर बढ़ जाएगा तो एक कॉमन सेंस की बात है कि आपका जो पावर कंजम्पशन है, मतलब जो इंपेलर आपका घूम रहा है और मोटर से जो पावर ले रहा है वो पावर कंजम्पशन आपका बढ़ जाएगा। अब ये पावर कंजम्पशन आपका कैसे बढ़ता है ये फ्रेंड्स मैं आपको अपनी नेक्स्ट स्लाइड में समझाता हूं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि पावर कैसे कैलकुलेट करते हैं। एक बार मैं दोबारा रिपीट कर देता हूं। Power is equal to flow rate into density of liquid into G specific gravity into H height, ये जहां पे हमें लिक्विड को ट्रांसफर करना है, अपॉन एफिशिएंसी।
तो इससे जो हमें पावर कैलकुलेट होकर मिलती है वो वॉट में कैलकुलेट होकर मिलती है। तो चलिए हम पहली कंडीशन की बात करते हैं। अगर हम पहली कंडीशन की बात करते हैं जिसमें मेरा discharge वाल्व पूरा ओपन है, मान लीजिए उस केस में मेरा जो पंप है वो 80% एफिशिएंसी दे रहा है, तो अगर मैं ये पावर कैलकुलेट करूंगा तो ये जो फॉर्मूला मैंने बाजू पे लिखा हुआ है P is equal to Q rho G H upon efficiency, इसमें एफिशिएंसी की वैल्यू नीचे आएगी 0.8। तो यहाँ पे जो भी पावर मेरी कैलकुलेट होगी वो मान लीजिए P1 निकल के आती है। अब मान लीजिए मैं सेकंड कंडीशन की बात करता हूँ। सेकंड कंडीशन में मैं क्या करता हूँ, जो भी मेरा discharge वाल्व है उसको मैं थ्रॉटल कर देता हूँ, और उस केस में मान लीजिए कि ये जो एफिशिएंसी मेरी निकल के आती है ये 60% निकल के आती है, और उस केस में मैं पावर कैलकुलेट करता हूं तो वो पावर मेरी P2 निकल के आती है। तो अगर आप दोनों पावर्स को कैलकुलेट करेंगे P1 और P2 को, तो आप ये चीज देखेंगे कि जब बॉटम की वैल्यू जिस केस में भी कम होगी, मींस एफिशिएंसी जिस केस में भी कम होगी, उस केस में power consumption हमेशा ज्यादा होगा। तो इस केस में आप ये देखेंगे कि जैसे ही आप discharge वाल्व थ्रॉटल करते हैं मेरी एफिशिएंसी ड्रॉप कर जाती है। तो जैसे ही मेरी एफिशिएंसी ड्रॉप करेगी, मींस नीचे की वैल्यू, इस फॉर्मूले के हिसाब से नीचे की वैल्यू जैसी मेरी ड्रॉप कर जाएगी तो मेरा जो power consumption मींस जो ऊपर की वैल्यू है, ये जो रेशियो है वो रेशियो मेरा बढ़ जाएगा। Means P2 is always greater than P1। मतलब साफ है, जो मैंने रेड हाईलाइट करके लिखा हुआ है वो देखिए, अगर आप कोई भी वॉल्व आप थ्रॉटल करते हैं तो हमेशा जो भी आपका power consumption है वो power consumption आपका नॉर्मल केस में जिसमें 100% वॉल्व खोल के चलाते हैं उससे power consumption आपका हमेशा ज्यादा ही होगा। सो फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छी, बहुत ही याद करने लायक पॉइंट है कि कभी भी जब तक हो सके कोई भी discharge वाल्व थ्रॉटल करके ना चलाएं, उसे पूरा खोल के चलाएं। Because अगर हम कभी भी कोई भी discharge वाल्व थ्रॉटल करते हैं तो हमें इस बात का आइडिया नहीं रहता है कि हम उसका जो power consumption है वो बढ़ा रहे हैं। So friends, always remember this thing. अब हम बात करते हैं अपना next topic. So next topic है, अगर मान लीजिए मेरे पास में कोई सेंट्रीफ्यूगल पंप है और मैं उसका discharge वाल्व पूरा क्लोज कर देता हूं, मींस मैंने केस लिया, मान लीजिए ये गलती काफी लोगों से होती है कि वो पंप चालू कर देते हैं लेकिन discharge वाल्व खोलना ही भूल जाते हैं। अब ये इंटरव्यू का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बार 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 आपसे रिपीट किया जाएगा कि अगर एक सेंट्रीफ्यूगल पंप चल रहा है और इसका discharge वाल्व बंद है और ऑपरेटर ये भूल जाता है तो उसका क्या इंपैक्ट आएगा। सो फ्रेंड्स, ये बेसिकली अगर सेंट्रीफ्यूगल पंप है, discharge वाल्व बंद है और इंपेलर घूमता जा रहा है, तो नॉर्मल अगर हम 5 से 10 मिनट की बात करते हैं तो उसमें कुछ भी इंपैक्ट नहीं आएगा। बट अगर मान लीजिए ये काफी देर तक चलता रहेगा तो अब देखिए आपकी सक्शन लाइन भरी हुई है, इंपेलर पूरा भरा हुआ है और वही मटेरियल इंपेलर के थ्रू बार बार घूम रहा है। तो अगर मान लीजिए वही मटेरियल काफी देर तक, काफी देर तक, मान लीजिए 1 घंटा हो गया, 2 घंटा हो गया, वो मटेरियल काफी देर तक घूमता रहता है, तो इन that case क्या होगा, वो मटेरियल फ्रिक्शन की फ्रिक्शन की वजह से, इंपेलर और मटेरियल के बीच में फ्रिक्शन की वजह से वो मटेरियल मेरा काफी ज्यादा गर्म हो जाएगा।
और जैसे ही वो मेरा मटेरियल गर्म होने लगेगा तो उसके बेसिकली दो इंपैक्ट्स आ सकते हैं, या तो वो मेरा इंपेलर को डैमेज कर देगा या तो वो मेरा मैकेनिकल सील फेलियर करवा देगा। सो फ्रेंड्स, ये बहुत ही याद रखने वाली बात है कि कभी भी आप सेंट्रीफ्यूगल पंप ऑपरेट करते हैं तो discharge वाल्व को खोलना मत भूलिए, बिकॉज अगर आप discharge वाल्व को खोलना भूल जाते हैं तो 10 या 15 मिनट में तो कोई मेजर इंपैक्ट नहीं आएगा, लेकिन अगर काफी ज्यादा टाइम हो जाता है, एक घंटे दो घंटे या फिर उससे भी ज्यादा, तो या तो आपका पंप जा सकता है, पंप का इंपेलर डैमेज हो सकता है, या फिर आपकी सील जा सकती है। फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं, सेंट्रीफ्यूगल Pump in series. अगर हम दो, हम दो सेंट्रीफ्यूगल पंप्स को सीरीज में लगाते हैं तो क्या होता है? सो फ्रेंड्स, मान लीजिए मेरे पास में दो पंप हैं, पंप ए और पंप बी। ये जो डायग्राम है इसमें मैंने आपको दिखाया है कि सीरीज में दो पंप्स कैसे लगे रहते हैं। यहाँ पे मैं दोनों पंप्स को सिमिलर टाइप का कंसीडर करता हूँ, दोनों का फ्लो रेट क्यू है सेम और हेड और दोनों का हेड एच है सेम। सो फ्रेंड्स, जब भी दो सेंट्रीफ्यूगल पंप्स को सीरीज में लगाया जाता है तो इस डायग्राम में आप कायदे से देखिए कि जो भी पहले पंप का आउटपुट होता है वो नेक्स्ट पंप के लिए इनपुट बन जाता है। So friends, always remember one thing, जो भी पहले का आउटपुट होता है वो नेक्स्ट के लिए इनपुट बन जाता है। तो फ्रेंड्स, ये हमेशा याद रखिएगा कि कभी भी दो हम सेंट्रीफ्यूगल पंप्स को सीरीज में लगाते हैं तो जो ओवरऑल हेड होता है वो दोनों पंप्स का जुड़ जाता है। मान लीजिए एक पंप का हेड एच था और दूसरे का भी एच है, तो जो ओवरऑल हेड मेरे को इस पूरे सिस्टम से मिलेगा, दो पंप्स के सिस्टम से, वो मेरे को टू एच मिलेगा, बट जो फ्लो है वो फ्लो मेरे को सेम मिलेगा क्यू। सो फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये इंटरव्यूज में बार-बार पूछा जाता है। हमेशा याद रखिएगा कि अगर दो सिमिलर टाइप के पंप्स को मैं सीरीज में लगाता हूं तो उसका जो हेड है वो हमेशा डबल हो जाता है, लेकिन जो उसका फ्लो है उसका फ्लो सेम रहता है। ये मैंने ग्रीन हाईलाइट करके समझाया भी हुआ है। सो फ्रेंड्स, इसको अच्छे से याद रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं centrifugal pumps in parallel. So friends, ये डायग्राम देखिए, इसमें दो पंप्स हैं, ए और बी। अभी दोनों सिमिलर तरीके के पंप्स हैं जैसा पिछले केस में था। यह समझना ये जरूरी है कि पैरेलल का मतलब क्या होता है। सो फ्रेंड्स, पैरेलल के केस में जैसा कि आप देख रहे हैं कि दोनों के दोनों पंप्स का सक्शन कॉमन है और discharge भी कॉमन है। सो फ्रेंड्स, इस केस में क्या रहता है, जब हम दो पंप्स को पैरेलल में लगाते हैं तो जो भी मेरा ओवरऑल हेड रहता है वो मेरा एक ही पंप का जितना होगा उतना ही रहता है, बट जो मेरा फ्लो रहता है वो फ्लो मेरा डबल हो जाता है। सो फ्रेंड्स, हमेशा याद रखिए कि अगर दो सेंट्रीफ्यूगल पंप्स को सिमिलर तरीके के सेंट्रीफ्यूगल पंप्स को मैं पैरेलल में लगाता हूं तो हेड मेरा सेम रहता है, लेकिन जो भी मेरा फ्लो है, मेरे फ्लो की वैल्यू डबल हो जाती है। फ्रेंड्स, ऑलवेज रिमेंबर, दोबारा रिपीट कर रहा हूं, अगर सेंट्रीफ्यूगल पंप्स सिमिलर तरीके को हम सीरीज में लगाते हैं तो मेरा हेड डबल होता है बट फ्लो सेम रहता है, लेकिन अगर पैरेलल में लगाते हैं तो मेरा फ्लो डबल हो जाता है लेकिन हेड सेम रहता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कभी भी आपसे कहीं पे भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट टॉपिक है, ये आपने कई जगह सुना भी होगा या हो सकता है आपसे इंटरव्यू में पूछा भी गया हो कि हमेशा जो भी सक्शन लाइन रहती है आपके पंप की, उसका डायमीटर discharge लाइन से ज्यादा क्यों होता है। सो फ्रेंड्स, पहले तो मैं आपको ये क्लियर कर देना चाहता हूं कि ये कंपलसरी नहीं है कि आपका जो सक्शन लाइन है उसका डाया हमेशा discharge लाइन से ज्यादा ही हो, बिकॉज आइदर वो डाया ज्यादा होगा या फिर वो सेम भी हो सकता है। बट फ्रेंड्स, ऐसा क्यों किया जाता है वो समझ लीजिए। हमेशा सक्शन लाइन जो है वो आपकी पूरी तरीके से पानी से भरी होनी चाहिए और जो भी मटेरियल उसके थ्रू फ्लो करता है उसकी वजह से होने वाले फ्रिक्शनल लॉसेज, उस लाइन की वजह से होने वाले फ्रिक्शनल लॉसेज मिनिमम होने चाहिए ताकि कभी भी वहां पे कैविटेशन होने के चांसेस ना रहे। So friends, always remember this point कि हमेशा सक्शन लाइन discharge लाइन से इसलिए ज्यादा रहती है क्योंकि उसमें जो भी होने वाले लॉसेज हैं, फ्रिक्शनल लॉसेज जो भी हैं हेड के टर्म्स में, वो लॉसेज मेरे कम हो जाएं और मेरा कैविटेशन होने का चांस मेरा मिनिमम हो जाए। सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। होप आपको मेरा लेक्चर अच्छा लगा होगा। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और नेक्स्ट हम सेंट्रीफ्यूगल पंप में ही नेक्स्ट लेक्चर में इसके आगे के हम टॉपिक्स डिस्कस करेंगे, जिसमें बेसिकली हम एफिनिटी लॉज और आपका ये सेंट्रीफ्यूगल पंप के कैरेक्टरिस्टिक कर्व्स हम डिस्कस करेंगे। सो फ्रेंड्स, होप आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। एक बार फिर रिपीट करता हूं कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक जरूर कीजिए। थैंक्स।